चैप्टर 3। हमने दूसरे चैप्टर में सुना कि किस तरह नाइक सोननाक और रामनाक छुट्टी पर जाते हुए मुखिया के झोपड़े में रात भर रुकने के लिए आते हैं, जिसके बाद मुखिया की लड़की सावली रात को पानी लाने के लिए गांव के कुएं पर जाती है, जिस पर जाने की अछूतों को मनाही होती है। रात के अंधेरे में एक आदमी सावली को उस कुएं से पानी ले जाते हुए देख लेता है और आगे चांदनी रात की हल्की रोशनी में झोपड़े के सामने मुखिया, सोननाक और रामनाक तीनों बातों में लगे हुए होते हैं। इसी बीच मुखिया अचानक रामनाक से व्यक्तिगत प्रश्न पूछता है,
तुम्हारे बाल बच्चे भी तो होंगे ना, कितने बड़े हैं?
रामनाक को लगता है शायद ये बात मुखिया ने सोननाक से पूछी होगी। वो उसकी तरफ देखता है, मगर सोननाक इशारे से बताता है, ये बुढ़ाऊ मुझसे नहीं तुझसे ही पूछ रहा है। रामनाक उड़ता सा जवाब देता है,
मामा, शादी के लिए लड़की चाहिए, आज तक वही नहीं मिली तो बाल बच्चे कहाँ से आएंगे, बताइए।
अभी तक शादी नहीं की?
मामा, अब बंदूक से शादी हो गई है, वही अपना सब कुछ है।
उतने में सावली डरते हुए पानी का मटका सिर पर उठाए सामने से आती है। लड़की की डरी हुई सूरत देखकर मुखिया उससे पूछता है, क्या हुआ बेटी, किसी ने कुएं पर देखा तो नहीं? सावली लजाते हुए ना में सर हिलाती है और सोननाक की तरफ देखकर कहती है,
खाना परोसती हूँ, आइए खाना खा लीजिए।
सावली झोपड़े के अंदर चली जाती है, मगर सोननाक की नजरें उस दरवाजे पर ही टिकी रहती है जहां से वह अंदर जाती है। उसे खोया हुआ देख रामनाक उसके कंधे को हल्के से धक्का देता है। चल भाई, खाने का बुलावा आया है, चल उठ। सोननाक मुखिया की तरफ देखता है तो वह भी मेहमान नवाजी वाले अंदाज में कहता है,
जाओ बेटा जाओ, जाओ अंदर जाओ, मैंने पहले ही खा लिया है, अब अंदर जाओ और भरपेट खाओ।
सोननाक और रामनाक दोनों खाना खाने झोपड़े के अंदर जाते हैं। अंदर दो थालियां रखी होती है, दोनों बैठ जाते हैं। सावली उन्हें खाना परोसने लगती है। इसी बीच सोननाक उसे नजरें चुराकर देखने लगता है। अचानक सावली की नजरें भी उससे टकराती है तो दोनों शर्माने लगते हैं।
खाने के बाद सोननाक, रामनाक और मुखिया बाहर सो जाते हैं तो सावली झोपड़े के अंदर। सावली कहने को तो सो जाती है, मगर उसकी आंखों से नींद कोसों दूर भाग जाती है। उसे बार बार वह दृश्य याद आता है जब वह कुएं से पानी ला रही थी और किसी ने उसे देख लिया था। उसका दिल जोर जोर से धड़कता है, पता नहीं अब आगे क्या होगा। वैसे बाहर सो रहे सोननाक की आंखों से भी नींद लगभग भाग गई होती है। सावली को देखते ही उसके दिल में कुछ तो होने लगता है। उसका चेहरा उसे बार बार याद आता है। वह बार बार पलटकर झोपड़े के दरवाजे की तरफ देखने लगता है। हो सकता है सावली के दिल में भी उसके लिए कुछ हो रहा हो और वह भी छुपकर उसे ही देख रही हो। मगर हर बार सोननाक की आंखों को निराशा ही हाथ लगती है। वह बगल में सो रहे रामनाक की तरफ देखता है, जिसके खर्राटों से मेघ गर्जना सा स्वर पैदा होने लगता है, मानो अब कुछ ही पलों बाद वर्षा की बूंदें वहां गिरने वाली हो। अगली सुबह सूरज की पहली किरण के साथ सोननाक और रामनाक जाने की तैयारी में लग जाते हैं। काकनाक, उसकी पत्नी, बच्चे और गांव के लोग उनके अगल बगल खड़े होकर अंग्रेज और उनकी फौज के बारे में कुतूहलवश कई प्रश्न पूछने लगते हैं। सोननाक को उनके प्रश्नों के उत्तर में कोई रुचि नहीं होती है, ये रामनाक जानता है, इसलिए वह अकेला ही उनके सारे प्रश्नों के उत्तर देता है। सोननाक की आंखें तो सभी से नजरें बचाकर सावली को ढूंढने में लगी होती है, जो उसे वहां नहीं दिखती है। बार बार उसकी नजरें दरवाजे से टकराती है, मगर हर बार निराशा हाथ लगती है। आखिर रामनाक उसका हाथ खींचकर उसे चलने को कहता है तो सोननाक लंबी सांसें भरते हुए बुझे मन से उसके पीछे निकलता है। तभी सावली अचानक झोपड़े के बाहर आती है। उसके हाथ में एक कपड़े की पोटली होती है। वह लजाते हुए पोटली सोननाक के सामने करती है।
इसमें खाना है रास्ते के लिए।
दोनों की नजरें मिलती है तो वो खिलखिलाते हुए अंदर भाग जाती है। तभी मुखिया भी बड़बड़ाते हुए झोपड़े के बाहर आता है। बड़ा अच्छा लगा आप लोगों के आने से, हो सके तो वापसी में भी आइए हमारे यहाँ। रामनाक सोननाक को आंख मारते हुए मुखिया से कहता है, मामा अब तो आना जाना लगा ही रहेगा, आपके यहाँ पर गोश्त जो बहुत स्वादिष्ट पकता है। दोनों वहां से जाने लगते हैं। सोननाक पीछे मुड़कर सावली को देखने की कोशिश करता है, मगर उसे सावली कहीं नहीं दिखाई पड़ती है। मगर उसे क्या पता, सावली तो झोपड़े के अंदर से छुपकर सूखी घास की परत को हल्का सा हटाकर उसे ही देखते रहती है, जब तक कि वह ओझल नहीं हो जाता।
सोनाक और रामनाक दोनों रास्ते की पहाड़ी पर चढ़ते हैं और दूर से सावली के गांव को देखते हैं।
फिर पहाड़ की ढलान से उतरकर अपने गांव का रास्ता पकड़ते हैं।
पहाड़ी ढलान पर बसा सोननाक का गांव, लगभग 20 घरों का कुनबा, हर घर मिट्टी और लकड़ियों से बना हुआ और ऊपर से चौड़े कवेलू का आवरण। सुबह का वक्त, गांव के लोग अपने काम में लगे हुए थे। कोई बकरियों को चराने ले जा रहा था तो कोई गाय भैंसों को, तो कोई हल उठाकर अपने खेत में जा रहा था। छोटे बच्चे खेल कूद में लगे थे। लेकिन जैसे ही सोननाक और रामनाक का गांव में आगमन होता है तो पूरे गांव के लोग हाथ के काम छोड़कर उन्हें देखने लग जाते हैं। कोई हाथ उठाकर तो कोई हाथ जोड़कर अभिवादन करता है। तभी सामने से एक 70 साल का बुजुर्ग उसके पास आता है।
कहो फौजियो, इस बार बहुत जल्दी आ गई छुट्टी।
सोननाक का बायां हाथ कंधे पर पकड़े कंबल के पिट्ठू पर होता है। वह दायां हाथ उठाकर पहले अभिवादन करता है, फिर गोल मटोल सा उत्तर देता है।
अब क्या करे चाचा, हमारे अंग्रेज अफसर हमारे से इतना खुश रहते हैं कि हमें बार बार छुट्टी भेजते हैं। ये हुई ना बात। और हम लड़े थे लड़ाइयाँ उन पेशवाओं के लिए, लड़े हम, मरे हम, और गद्दी पर बैठकर आज पूना में देखो हमारे लोगों का क्या हाल करके रखा है।
इसी बीच गांव का एक लड़का गदरू वहां दौड़ कर आता है और रामनाक को देखकर खुश होकर कहता है,
अरे रामनाथ भैया, आ गया तू? अभी तुम्हारे माँ को मंदिर में छोड़ के आया हूँ, वो देख वहां खड़ी है।
दोनों उधर देखते हैं तो रामनाक की अंधी माँ गांव के नाग मंदिर के सामने खड़ी होती है। रामनाक और सोननाक बुजुर्ग से इजाजत लेते हैं।
ठीक है चाचा, फिर मिलते हैं।
ठीक है, ठीक है। दोनों मंदिर की ओर निकलते हैं। मंदिर के पास आते ही सोननाक रामनाक का हाथ पकड़कर उसे रोकता है और खुद उसकी मां के पैर छूकर सामने खड़ा हो जाता है। रामनाक की मां वेणु अपने दोनों हाथों को सोननाक के चेहरे पर घुमाकर उसे पहचानने की कोशिश करती है। रामनाक मुस्कुराते हुए देखते रहता है।
अरे सोन, तू है? कब आया बेटा?
बस अभी आ ही रहा हूं तो तू यहाँ मंदिर के सामने खड़ी है।
क्या करूं बेटा, तुम लोगों के सलामती के लिए मंदिर में आकर बैठ जाती हूँ। शाम को कोई ना कोई घर छोड़ ही देता है।
चलो अब 8 दिन तुम्हें यहाँ आने की कोई जरूरत नहीं है, घर में ही रहना।
अकेली घर में रहकर क्या करूंगी बेटा?
अकेली नहीं, रामनाग के साथ।
रामनाग का नाम सुनते ही वेणु खुश हो जाती है और हाथों को सामने कर कर इधर उधर उसे ढूंढती है। तभी रामनाग उसे आकर लिपट जाता है। माँ उसके चेहरे को हाथों में लेकर दुलारती है। सोननाग कुछ देर गीली आंखों से उन्हें देखता है और वहां से निकल जाता है। कुछ ही दूरी पर सोननाग का घर होता है। घर के आंगन में ही उसकी माँ राधाबाई पत्थर के जाते पर गेहूं पीसते रहती है। माँ भी अचानक सामने से आ रहे सोननाग को देखकर मुस्कुराते हुए खड़ी होती है। सोननाग कंधे पर पकड़े पिट्टू को बगल की चारपाई पर रखता है और माँ के पास आकर उसके पैर छूता है।
अरे सोन बेटा, बड़े जल्दी आ गया छुट्टी।
अब जल्दी कैसे, 3 महीने के बाद आ रहा हूँ।
मगर तू तो कह के गया था 1 साल बाद आएगा।
अरे माँ, तेरा बेटा काम ही ऐसे करता है कि अंग्रेजों को छुट्टी भेजना ही पड़ता है।
तू अकेला आया है कि राम को भी लाया है साथ?
माँ से बातें करते हुए सोननाग घर के बाहर रखे हौद के पास आता है और वहाँ के पानी से अपने चेहरे को साफ करता है। फिर वापस माँ के पास आकर उसके साड़ी के पल्लू से अपने चेहरे को साफ करते हुए उसे कहता है, अरे माँ, रामनाग मेरे सिवाय रह सकता है? रोने लगा अफसर के सामने तो भेज दिया उन्होंने उसे भी छुट्टी मेरे पीछे पीछे।
ये सुनते ही राधाबाई हंसने लगती है।
ठीक है ठीक है, आज रात खाने पर बुला लेना उसे।
सोननाग सामने पड़ी चारपाई पर लेट जाता है।
अरे क्या हुआ, आते ही लेट गया, ना बात ना खबर।
सोननाग मुस्कुराते हुए अपनी आंखें मूंद लेता है और सावली के ख्यालों में खो जाता है।
आकाश में कल के मुकाबले आज रात का चांद जरा ज्यादा ही चमक रहा था। उसी तरह सोननाग के चेहरे पर भी आज ज्यादा ही चमक बिखर रही थी। घर के बरामदे में बैठकर रामनाग और वह खाना खा रहे थे। रामनाग रोटी का कौर मुंह में डालते हुए कहता है,
चाची के हाथ का बैगन का भरता काश हमारे मेस में भी मिल जाए तो मजा आ जाए।
सोननाग से कोई जवाब न मिलने पर वह सोननाग की तरफ देखता है, मगर सोननाग तो अपने ही ख्यालों में खोया होता है। रामनाग उसके गाल की चिमटी लेता है, तब जाकर वह होश में आता है और रामनाग की तरफ अजनबियों के जैसे देखने लगता है। रामनाग आंखें मटकाते हुए पूछता है,
अरे कहाँ उड़ रहा भाई सोननाग, जमीन पर आ जा।
सोननाग संभल जाता है।
हाँ हाँ बोलो ना, क्या बात है?
मैं कह रहा था चाची के हाथ का बैगन का भरता काश हमारी मेस में भी मिल जाए तो मजा आ जाए। तब तो माँ को भी हमारे साथ फौज में भर्ती करना होगा। तभी राधाबाई अंदर से पतीला लेकर निकलती है और सब्जी रामनाग के प्लेट में डालते हुए कहती है,
मुझे इस उम्र में फौज में लेके जाओगे? शादी क्यों नहीं करते? फिर लेकर जाना अपने बीवियों को।
अरे माँ तो फिर शुरू हो गई।
तो क्या मैं जिंदगी भर तेरे लिए रहूंगी? अरे राम, ये नहीं करता तो तू ही कर ले, कम से कम अपनी अंधी माँ का तो ख्याल कर।
चाची, जब बड़ा ही शादी नहीं करता तो छोटा कैसे करेगा, तू ही बता। सोन मेरे से तो 2 दिन बड़ा है ना।
मैं तो बता बता के थक गई हूँ। 15 साल की थी तब इस घर में आई थी, और तुम्हारी उम्र देखो।
सही कहा चाची, इसे कल ही पूना लेकर जाता हूं और वहीं से एक आध बहू लेकर आता हूं।
अरे पूना की बात मत कर, वहां की लड़कियां बहुत धूर्त होती है, फंसा देती है।
यहाँ पर सोमनाथ चुप नहीं रहता। माँ, तुम्हें क्या लगता है मुझे कोई लड़की फंसा सकती है? रामनाग बीच में ही चुटकी लेता है। अरे फंस तो गया है, अब क्या बाकी है? सोमनाथ रामनाग की तरफ आंखें निकाल कर देखता है। उन दोनों की बातें माँ को नहीं समझती है। वो पूछती है,
अरे कौन फंस गया, जरा मुझे भी तो समझे।
सोमनाथ अपनी माँ को समझाता है, कुछ नहीं माँ, इसके गले में बैगन का छिलका फंस गया है।
अरे पानी पी ले, उतर जाएगा पेट में।
रामनाग भी मजे लेता है। चाची, अगर दिल में उतर गया तो लेने के देने ना पड़ जाए, इसलिए कल मुझे हकीम को दिखाने सावली के गांव में जाना ही होगा। चलोगे ना सोमनाथ? सोमनाथ मुस्कुराते हुए चुप रहता है। तब राधाबाई बीच में ही बोलती है,
क्यों नहीं चलेगा? ये नहीं चलेगा तो मैं चलूंगी, मगर ये सावली का गांव कहाँ है?
अरे माँ तू रहने दे, वहां तेरी नहीं मेरी जरूरत पड़ेगी।
सही कहा बेटा, तुम दोनों ही एक दूसरे के दुख दर्द को समझते हो, दूसरा कौन समझेगा।
रामनाग भी चेहरे को दुखी बनाकर हाँ में सर हिलाता है। दूसरे ही दिन सुबह दोनों सावली के गांव में जाने को निकलते हैं। उन्हीं पहाड़ियों के बीच से पैदल उन्हें जाना होता है। दोपहर होते होते दोनों सावली के गांव के बगल की पहाड़ी पर दौड़कर ऊपर चढ़ते हैं। फिर लंबी सांसें लेते हुए मुस्कुराकर दूसरी तरफ बसे उस गांव की तरफ देखते हैं तो दूर गांव से उन्हें धुआं निकलते हुए दिखता है। दोनों एक दूसरे को किसी शंका से देखते हैं और दौड़कर उस गांव की तरफ बढ़ते हैं।
कुछ ही देर में सोमनाक और रामनाक उस गांव में पहुंच जाते हैं। उन्हें अछूतों के झोपड़ों की ओर से धुआं निकलते हुए दिखता है। वे दौड़कर महारवाड़े में आते हैं और जब वे वहां की अवस्था देखते हैं तो हक्का बक्का रह जाते हैं। हर ओर सन्नाटा छाया होता है। सभी झोपड़ों के दरवाजे बंद होते हैं। सावली का झोपड़ा जलकर खाक हुआ होता है तो बगल के पेड़ पर उसके पिता का शव फांसी पर लटकाया हुआ दिखता है। दोनों को विश्वास ही नहीं होता। वो एक दिन पहले ही तो इस गांव से निकले थे, सब कुछ ठीक ठाक था। उन्हें लगता है वो कोई सपना देख रहे हैं। सोना की नजरें सावली को ढूंढने लगती है। वह उसे पुकारता है, सावली, सावली, मगर कहीं से कोई जवाब नहीं आता। उतने में एक झोपड़े का दरवाजा हल्के से खुलता है। अंदर से काकनाक बाहर झांकता है और सोनाक को देखते ही वह बाहर आता है और जोर जोर से रोने लगता है। सोनाक उसके पीठ को थपथपाता है। किसने किया यह सब? काकनाक किसी तरह अपने जज्बात पर काबू पाता है। परसों रात सावली ने गांव के कुएं से पानी क्या लाया तो कल रात उन्होंने। काकनाक की आंखों के सामने सारा मंजर तैरने लगता है। रात के अंधेरे में हाथों में मशाले लेकर गांव के गंगाधर और लक्ष्मण के पीछे कई सवर्ण गुस्से से मुखिया के झोपड़े के आगे आते हैं और गालियां देते हुए दरवाजे को पैरों से ठोकर मारने लगते हैं। उनमें कुछ औरतें भी होती है। अचानक दरवाजे पर हो रही आवाजें सुनकर मुखिया दरवाजा खोलता है तो सामने खड़ा लक्ष्मण उसके गले को पकड़कर बाहर खींचता है। हरामी कुत्ते, हमारे कुएं पर जानबूझकर लड़की को भेजा और कुएं को भ्रष्ट किया, इतनी हिम्मत बढ़ गई तुम्हारी। मुखिया कांपते हुए हाथों को जोड़ता है। नहीं माए बाप, लड़की से गलती हो गई, अब इसके बाद नहीं होगी। तभी एक औरत आगे आती है और चीख कर पूछती है,
कहाँ है तेरी लाडली? निकाल उसे बाहर।
बहन, वह अंदर नहीं है।
फिर कहाँ गई वह चुड़ैल?
यह सारा माजरा सावली बगल के झोपड़े से छुपकर देखते रहती है। डर और आतंक से वह अंदर तक कांप उठती है। फिर भी बाप को बचाने वह झोपड़े से बाहर निकलते ही रहती है तो काकनाक उसका हाथ पकड़ लेता है।
ना बेटी, तू उनके सामने मत जा, वो तेरा क्या हाल करेंगे तू नहीं जानती। तू यहां से भाग जा, जा भाग जा।
तभी उसके कानों में मुखिया के झोपड़े के सामने खड़े गंगाधर के चीखने की आवाज आती है, अरे बुला तेरे लौंडिया को बाहर, नहीं तो जलाओ रे इसका घर, जलाओ इसका घर, जलाओ। कुछ लोग हाथ की मशालें उस झोपड़े पर फेंकने लगते हैं तो मुखिया बैठकर गंगाधर के पैर पकड़ता है।
अरे मत जलाओ मेरा झोपड़ा,
मत जलाओ रे मेरा झोपड़ा, मत जलाओ।
मुखिया के जलते झोपड़े को देखकर गांव के दूसरे अछूत अपने अपने झोपड़ों से निकलकर छोटे बच्चों को गोदी में या कंधे पर बिठाकर भागने लगते हैं। सावली भी काकनाक के झोपड़े से बाहर निकलकर अपने पिता और जलते झोपड़े की तरफ दुख भरी नजरों से देखते हुए अंधेरे में भागने लगती है। कुछ दूर जाकर वह रुक जाती है, फिर रोते हुए पीछे मुड़कर देखती है तो उसका पिता रोते हुए हाथ जोड़कर बैठा होता है।
मत जलाओ रे मेरा झोपड़ा, हम कहाँ रहेंगे, हम कहाँ रहेंगे।
तभी गंगाधर उसके गले में रस्सी का फंदा डालता है। तुझे जिंदा छोड़ेंगे तब तो तू झोपड़े में रहेगा ना, चल। गंगाधर उसे घसीटते हुए पास के एक पेड़ की ओर ले जाता है। मुखंड उसका विरोध करता है, मगर गले का फंदा धीरे धीरे कसने लगता है। काकनाक उस रात की सारी ज्यादती विस्तार से सोमनाक और रामनाक के सामने फूट फूट कर रोते हुए बताता है।
पानी के लिए मुखिया मामा को मार डाला उन्होंने, सिर्फ पानी के लिए मार डाला।
तब तक उसकी पत्नी और गांव के दूसरे अछूत भी रोते हुए वहां आकर अगल बगल खड़े हो जाते हैं। सोमनाक उनसे चीख कर पूछता है, सावली कहाँ है? काकनाक आंसू पोंछते हुए बताता है,
हम सभी रात को जंगल में भाग गए थे और सुबह वापस आ गए, मगर वो डरी हुई थी, नहीं आई, वो नहीं आई।
नहीं आई? क्या मतलब?
वो जंगल में ही कहीं छुपी होगी, उसे खोजने वो लोग आज सुबह से ही जंगल में गए हैं, अब पता नहीं उसके साथ क्या होगा। तो
सोमनाक आग बबूला होकर चीखता है, चल रामनाक। दोनों जंगल की तरफ दौड़ने लगते हैं। दोस्तों, आगे की कहानी आप अगले चैप्टर 4 में सुन सकते हैं। सावली जंगल में कहाँ छुपी होगी? गांव के सवर्ण जो उसे जंगल में ढूंढने गए हैं, उसके साथ क्या बर्ताव करेंगे? क्या सोमनाक और रामनाक जंगल में जाकर उसे बचा पाएंगे? और आगे क्या होगा, सुनते रहिए आत्मसम्मान का रण संग्राम। और दोस्तों, हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के बाद इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।